जय हिंद दोस्तों, Anil sir ITI YouTube channel आप सभी का बहुत बहुत साथ दोस्तों। BRO Border Roads Organization यानी कि सीमा सड़क संगठन की तरफ से matric pass out, twelfth pass out, IT pass out candidate के लिए यहाँ पे रिक्रूटमेंट निकल गया है दोस्तों, वैकेंसी निकल गया है, जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। नोटिफिकेशन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड आपको लगेगा, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि आपको समझा पाए दोस्तों, ठीक है। सबसे पहले आपको बताना चाहें दोस्तों, बीआरओ की ये जो वैकेंसी है दोस्तों काफ़ी दिन पहले निकल के आई थी दोस्तों, लेकिन आज इसका डेट बढ़ाया गया है, फिर से एक बार ओपन किया गया और इसका फॉर्म भरने का डेट जो है बढ़ाया गया है। ये वही फॉर्म है जो आपने कुछ दिन पहले शायद भरा होगा या नहीं भी भरा होगा, जो नए कैंडिडेट होंगे उन्हें उनको नहीं मालूम होगा, लेकिन ये फॉर्म कुछ दिन पहले भरे गए थे और आपने पहले भरा होगा तो इसको आप भरने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर आप नए इसके पहले बीआरओ का फॉर्म नहीं भरे हैं तो ध्यान से देख लीजिए, Multi Skilled Worker या मसून और multi skilled worker nursing assistant, इन दोनों के लिए 22 जुलाई तक फॉर्म अप्लाई करने का डेट बढ़ाया गया है। ये तो देखिए Multi Skilled Worker देखिए एक सौ सैंतालीस टोटल पोस्ट है और multi skilled worker nursing assistant में 155 पोस्ट है दोस्तों, जिसका फॉर्म भरने का डेट है 22 जुलाई। और ये फॉर्म जो है ऑफलाइन के माध्यम से भरना है दोस्तों। दोनों के लिए यहाँ पे देखिए दो तरह का नोटिफिकेशन निकलेगा, एक एक और दो के लिए अलग नोटिफिकेशन है और आपको तीन और चार के लिए एक अलग नोटिफिकेशन है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे देखिए स्टोर कीपर टेक्निकल में दोस्तों 377 पोस्ट है, multi skilled worker driver engine static जो का जो है 499 पोस्ट है दोस्तों। इसका फॉर्म भरने का लास्ट डेट है 11 जुलाई, वो भी फॉर्म ऑफलाइन भरना है दोस्तों। ये आपको थोड़ा दिक्कत हुआ, जल्द से जल्द आपको फॉर्म भर के भेजना हो दोस्तों। इसकी क्वालिफिकेशन की बात करें तो सबसे पहले ध्यान में देना है, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मेल कैंडिडेट ही फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसेंशियल क्वालिफिकेशन देख लें और उसके पहले एज देख ले तो 18 से 25 साल जो है Multi Skilled Worker यानी मसून में कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। देखिए मैट्रिकुलेशन आप पास आउट होना चाहिए, सर्टिफिकेट होना चाहिए building construction bricks mason, ITI pass out होना चाहिए मसून से या नेशनल ट्रेनिंग, मतलब आपको एससीवीटी या एनसीवीटी किसी से मसून का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो मसून के लिए एक सौ सैंतालीस पोस्ट में वैकेंसी निकल के आई, तो अच्छा खासा है। Multi skilled worker nursing assistant के लिए 18 से 27 साल एज के लिए फॉर्म निकाला गया है, जिसमें टेन प्लस टू के कैंडिडेट जो कि बायोलॉजी से किए हैं वो अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों, लेकिन उनके पास एक साल का सर्टिफिकेट होना चाहिए नर्सिंग का, एक्सिलरी नर्सिंग मिडवाइफ एएनएम आपका होना चाहिए दोस्तों एक साल का, ठीक है, आपका एक साल का डिग्री होना चाहिए, ठीक है। आगे देखिए स्टोर कीपर में 18 से 27 साल एज होना चाहिए, twelfth ten plus two pass out होना चाहिए, ठीक है। और स्टोर कीपर का नॉलेज होना चाहिए, व्हीकल एंड इंजीनियरिंग इक्विपमेंट के बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए, तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और स्टोर इस्टेब्लिशमेंट में, ठीक है। ये 12th पास आउट के लिए डिजायरेबल है ये, ठीक है।
डिजायरेबल है, जरूरी नहीं है, है तो ठीक है, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे टेन प्लस टू है तो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। Multi Skilled Worker, लेकिन नॉलेज होना चाहिए, नॉलेज तो आप रख ही लेंगे रिलेटेड टू व्हीकल और इंजीनियरिंग इक्विपमेंट के बारे में कैसे रखते हैं इसके बारे में, जैसे कोई गाड़ी का रखते हैं तो कैसे रखते हैं, जो कोई मशीन है मान लीजिए रोड बन रहा है बॉर्डर पर रोड, तो उसके रख रखाव की जानकारी आपको होनी चाहिए। Multi skilled worker driver engineer या स्टैटिक का एज जो है अठारह से सत्ताईस साल, मैट्रिक पास आउट होना चाहिए और आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए मैकेनिक मोटर व्हीकल का, ट्रैक्टर का, मैकेनिक ट्रैक्टर का जो आता है वो, और वो उसका सर्टिफिकेट है और IT का, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। वो एनसीवीटी से हो या एससीवीटी से, आपके पास सर्टिफिकेट है तो अप्लाई कर सकते हैं। ये तो आपको बेसिक जानकारी हो गई, ठीक है। इसके बाद आपको दो नोटिफिकेशन आपको पढ़ना पड़ेगा अगर आप इन दोनों का फॉर्म भरना चाहते हैं, ठीक है। वैसे तो आपको Anil Sir ITI website पर अगर आप चाहते हैं तो वहाँ पे हम सारा नोटिफिकेशन आपको दे रखे हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ पे आप जाइए तो आपको मिल जाएगा, वहाँ से भी चेकआउट कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा BRO Recruitment, इसको ओपन करिए तो यहाँ जाइए तो आपको देखने को मिल जाएगा। तो आपको दोनों दोनों आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। डाउनलोड करके पढ़ना है और दोनों का फॉर्म ऑफलाइन भरना है। एक फॉर्म जो है जीरो वन जिसका नोटिफिकेशन है और एक का जो है जीरो दो दो हज़ार बाईस का नोटिफिकेशन है। दोनों फॉर्म आपको देख लेना है किस तरह से भरना है और भर करके आपको भेजना है, ठीक है। और इसमें सारी जानकारी भी दी गई क्या क्या डॉक्यूमेंट लगा के भेजना है, ठीक है। और और भी कई सारी चीज़ें जो है इसे बताई गई, बहुत बड़ा बड़ा इसमें नोटिफिकेशन दिया गया है। ये तो पहले आप एलिजिबिलिटी देख लीजिए और एलिजिबिलिटी है तब आगे जाइएगा तो मेल कैंडिडेट फॉर्म भर पाएंगे। यहाँ पहले आपको फिज, फिजिकल टेस्ट हुआ, फिर रिटन टेस्ट होगा, ठीक है। इसमें आपको एग्जाम का पैटर्न भी आपको दिया गया है, इससे आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे रिलैक्सेशन भी है, कई सारे कैंडिडेट का अलग अलग तरह के कैंडिडेट का यहाँ पे रिलैक्सेशन मिल जाएगा। जैसे एस सी एस टी पाँच साल मिलेगा, ओबीसी का तीन साल का रिलैक्सेशन मिलेगा दोस्तों। फॉर्म भरने के लिए आपको पचास रुपये का फीस भी लगेगा तो जनरल कैंडिडेट और ईडब्ल्यूएस के लिए, ओबीसी के लिए पचास रुपया, एस सी एस टी के लिए फीस नहीं है। फीस पेमेंट कैसे करना है तो उस पर क्लिक करके फॉर्म अप्लाई करना है, ठीक है। फॉर्म जो है इंग्लिश और हिंदी में फिलअप कर सकते हैं और सेंड कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ एक ही बार फॉर्म भेजना है, ठीक है। फॉर्म ऑफलाइन भेजना है, कोई ऑनलाइन फॉर्म नहीं है। और दोनों का वही है, लेकिन पोस्ट के माध्यम से दोनों का अलग अलग एड्रेस है, तो अलग अलग एड्रेस आपको देख के भेजना है। देखिए जैसे कि एक जो है नोटिफिकेशन, उसके अनुसार आपको application for the post, post का नाम लिखना है और उसकी कैटेगरी लिख देना है, कैटेगरी क्या है। और ये देखिए वेटेज परसेंटेज एसेंशियल क्वालिफिकेशन लिखना है, यहाँ पे एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है। उसके बाद आपको फॉर्म को भेज देना है, ठीक है।
और यहाँ पे देखिए कई सारी जानकारी, इसको पहले आपको पढ़ लेना और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है इसमें। देखिए आपको कॉल लेटर भेजना है, आधार कार्ड भेजना है, सारी ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स आपको भेज देना है, कास्ट सर्टिफिकेट अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो उसका सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट ईडब्ल्यूएस के लिए, और भी ये सब जरूरी नहीं, डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको दे देना है, duly attested corrected form fill up करके आपको भेज देना है, ठीक है। आपको देखिए रिक्रूटमेंट का प्रोसेस ये है कि आपको कॉल लेटर इशू किया जाएगा, जो भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हो, जितना भी सीट है उसके दस गुना कैंडिडेट को भेजा जाएगा और ये कॉल लेटर सभी को नहीं भेजा जाएगा। उसके बाद आपको आपको यहाँ पर सभी को दस गुना जो कैंडिडेट जाएंगे उनको फिर फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट होगा, ठीक है। उसके बाद रिटन टेस्ट होगा और उसके बाद आपको प्रैक्टिकल टेस्ट भी होगा, उसके बाद आपको फाइनल मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा, ठीक है। रिटन टेस्ट, फिजिकल टेस्ट और प्रैक्टिकल टेस्ट होगा। फिर आपको एज और एक्सपीरियंस के आधार पर कुछ आपको मार्क्स भी दिए जाएंगे, उसके आधार पर फिर फाइनल सिलेक्शन किया जाए दोस्तों, ठीक है। इसके बाद नोटिफिकेशन पढ़ लीजिए, कोई भी जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट करिएगा, और अगर आप एलिजिबल होते हैं तो फॉर्म अप्लाई कीजिए, बहुत ही बेहतरीन जॉब है आप सभी के लिए, ठीक है। मिलता है अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।